बजट 2021 यहां देखे बजट आने के बाद क्या क्या हुआ सस्ता पेश करते हुए कहा कि वाहनों के कलपुर्जे और उर्जक्षेत्रों के उपकरनों सूती तथा कच्चे रेशम पर सीमा शुल्क को बढ़ाया गया है इनके अलावा निफ्था पर सीमा शुल्क को घटा कर 2.5 प्रतिशत कर दिया गया है स्टील के कबाड को मार्च 2022 तक सीमा शुल्क से छूट दी गई है मंत्री ने कुछ उत्पादों पर गुनियादी संरचना विकास उपकर लगाने का भी प्रस्ताफ किया साथी पुराने और प्रदूशन फैला रहे वाहनों को हटाने के लिए बहु प्रतिक्षित स्वेच्छिक वाहन कबाड निती घोशना की वाहनों को 20 साल होने पर और वानिज्यक वाहनों को 15 साल होने पर फिटनेस जांच कराने होगी उन्हेंने कहा कि ये निती देश की आयात लागत्स को कम करने में साथी पर्यावरन के अनुकूल तथा इंदर की कम खपत करने वाले वाहनों को भढ़ावा देगी यहां देखे सस्ते सामानों की लिस्ट सोने चांदी की सिक्के, पश्वों कचारा, पेट्रोल, उत्पात, कपड़ा उद्योग, लोहे का कबार, नॉन अलॉय स्टील, हवाई जहास के पाथ रसोई गैस सिलेंडर की कीमत, फरवरी महीने के लिए रसोई गैस सिलेंडर की कीमत हुई जारी, यहां देखे नए दाम ओल मार्केटिंग कंपनियों ने फरवरी महीने यानिके इस महीने की रसोई गैस की कीमत चारी कर दी है कमपनियों ने इस महीने के लिए LPG की रिसोई गैस और कमर्शियल सिलेंडर के दाम नहीं बढ़ाए हैं कमपनियों ने 2020 दिसंबर महीने में रिसोई गैस सिलेंडर की केमतों में दो बार भड़ोतरी की थी तकरीबन 100 रुपे दाम बढ़ाए थे जनवरी में ओयल मार्केटिंग कमपनियों ने रिसोई गैस के दाम नहीं बढ़ाए थे गैर सबसीडी वाले रिसोई गैस की केमत दिल्ली में प्रति सिलेंडर 14.2 किलो ग्राम यानी 694 रुपे में भिक रहा है देखे कहा कहा कितना बढ़ा रिसोई गैस सिलेंडर का दाम देश की रालीठानी दिल्ली में 19 किलो वाले लपीजी रिसोई गैस सिलेंडर की कीमत 1349 रुपए है मही 14.2 kg सिलेंडर की कीमत 694 रुपई पौलकता में 19 किलो वाले LPG गास सिलेंडर की कीमत 1410 रुपई और घरेलु गास की कीमत 720.56 रुपई मुंबई में 19 किलो वाले LPG रसोई गैस सिलेंडर की कीमत 1297.50 रुपाय प्रती सिलेंडर पर पहुंच गई है मही 14.2 किलो ग्राम रसोई गैस सिलेंडर की कीमत 694 रुपाय है चिन्नाई में 19 किलो वाले LPG रसोई गैस सिलेंडर की 1463.50 रुपाय प्रती सिलेंडर है 14 तशमलव 2 किलोग्राम रसोई गैस सिलेंडर की कीमत 710 रुपए है